नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ भूपेंद्र चौधरी, माध्यमिक शिक्षक, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय चिमनाखारी। मेरे द्वारा कक्षा दसवीं गणित के महत्वपूर्ण तथ्य प्रस्तुत किए जा रहे हैं, जो कि वर्ष 2019-20 की परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। कृपया ध्यान से समझें। नंबर एक में है वास्तविक संख्याएँ, जिससे वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाते हैं एक अंक के, जिसमें मैंने लिया है यूक्लिड विभाजन प्रमेय का दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएँ क्यू और आर विद्यमान हैं कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ आर शून्य से बड़ा या बराबर होता है और बी से छोटा होता है। अगला प्रश्न लेते हैं 135 और 225 का एचसीएफ होगा। एच एक दो सौ पच्चीस और 135 का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए हम बड़ी संख्या अर्थात 225 में 135 से भाग देते हैं। सबसे प्रथम विभाजन क्रिया में हम देखते हैं कि शेषफल 90 प्राप्त होता है। पुनः 90 को भाजक मानकर 135 में भाग देते हैं, शेषफल 45 प्राप्त होता है। इस 45 से पुनः 90 में भाग देते हैं और शेषफल शून्य प्राप्त होता है। जब शेषफल शून्य प्राप्त हो जाता है तो यही अंतिम भाजक एचसीएफ कहलाता है। इसे हम यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के रूप में इस तरह से जमाते हैं। सर्वप्रथम ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ आर जीरो से बड़ा या बराबर और बी से छोटा है। अब हम लेते हैं ए के स्थान पर 225 और बी के स्थान पर 135। तो विभाजन क्रिया से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार 225 बराबर 135 गुणा एक धन नब्बे, पुनः 135 बराबर 90 गुणा एक धन 45। इसी प्रकार 90 बराबर 45 गुणा धन गुणा दो धन शून्य। अतः अंतिम भाजक हमें 45 प्राप्त होता है, जो कि 225 और 135 का एचसीएफ होता है। अब तीसरे नंबर के तथ्य के रूप में मैंने लिया है पैंतीस बटे पचास का दशमलव प्रसार होगा। चूंकि पैंतीस बटे पचास में हर का अभाज्य गुणनखंड करने पर हम पाते हैं दो गुणा पाँच गुणा पाँच और सरलतम रूप में हम पाते हैं सात के बटे दो गुणा पाँच। चूँकि हर दो की घात m गुणा पाँच की घात m के रूप का ही प्राप्त हुआ है, अतः दशमलव प्रसार शांत है। चौथे नंबर में मेरे द्वारा लिया गया है, दो अपरिमेय संख्याओं के मध्य अनेक अपरिमेय संख्याएँ होती हैं। दो अपरिमेय संख्याओं के मध्य अनेक अपरिमेय संख्याएँ होती हैं। इस प्रकार वास्तविक संख्याओं से इन चार महत्वपूर्ण तथ्यों को लिया गया है। अब हम देखते हैं चैप्टर नंबर दो, बहुपद। नंबर पाँच में है बारह, पंद्रह और इक्कीस का एचसीएफ और एलसीएम है, तो उत्तर इसका प्राप्त होगा एलसीएम 420 और एचसीएफ तीन। कैसे प्राप्त हुआ देखते हैं। सबसे पहले 12 के अभाज्य गुणनखंड दो गुणा दो गुणा तीन प्राप्त हुआ, जिसे घातांक रूप में लिख सकते हैं दो की घात दो गुणा तीन। इसी प्रकार पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड तीन गुणा पाँच, जिसे घातांक के रूप में लिख सकते हैं तीन की घात एक गुणा पाँच की घात एक। इसी प्रकार इक्कीस के अभाज्य गुणनखंड तीन गुणा सात, जिन्हें लिख सकते हैं तीन की घात एक गुणा सात की घात एक। हम जानते हैं कि एलसीएम संख्याओं में संबद्ध प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात का गुणनफल होता है। अब हम देखते हैं कि जितने भी अभाज्य गुणनखंड हैं उनमें से दो की सबसे बड़ी घात दो की घात दो है, तीन की सबसे बड़ी घात तीन की घात एक है, पाँच की सबसे बड़ी घात पाँच की घात एक है और सात की सबसे बड़ी घात सात की घात एक है। इन सभी का गुणा करने पर हमें 420 प्राप्त होता है। इसी प्रकार एचसीएफ संख्याओं में प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड की सबसे छोटी घात का गुणनफल होता है। हम देखते हैं कि 12, 15 और 21 के गुणनखंड में केवल तीन की घात एक ही उभयनिष्ठ गुणनखंड है और तीन की घात एक ही सबसे छोटी घात है, अतः अभाज्य गुणनखंड तीन प्राप्त हुआ और एच सी एफ तीन प्राप्त हुआ। अब हम चैप्टर नंबर दो बहुपद, जिससे वस्तुनिष्ठ प्रश्न एक एक अंक के दो पूछे जाते हैं। तो नंबर छः पर मैंने लिया है द्विघात बहुपद में बहुपद की घात होगी। चूँकि द्विघात बहुपद नाम से ही स्पष्ट हो रहा है तो द्विघात बहुपद में बहुपद की घात दो होगी। एक द्विघात बहुपद में जिसके शून्यक ऋण तीन एवं चार हैं तो बहुपद क्या होगा? बहुपद होगा x की घात दो ऋण x ऋण बारह। आइए देखते हैं, यदि पहला शून्यक x बराबर ऋण तीन और दूसरा शून्यक x बराबर चार है तो हम उन्हें ले सकते हैं एक्स धन तीन गुणा एक्स ऋण चार, और दोनों को हल करने पर प्राप्त होता है एक्स वर्ग ऋण एक्स ऋण बारह। इसी प्रकार अगले नंबर में मैंने लिया है, यदि ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी के शून्यक अल्फा एवं बीटा हो तो अल्फा धन बीटा एवं अल्फा इंटू बीटा का मान होगा। शून्यकों का योगफल अल्फा धन बीटा बराबर ऋण बी बटे ए बहुत महत्वपूर्ण है। शून्यकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटे ए। नंबर नौ में अब है किसी बहुपद पी एक्स के लिए y बराबर पी एक्स का ग्राफ नीचे आकृति में दिया गया है, पी एक्स के शून्यकों की संख्या होगी। तो हम देखते हैं कि y बराबर पी एक्स अर्थात x अक्ष पर ग्राफ कितने बार प्रतिच्छेद करता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ये पहला डॉट है जो कि पहला शून्यक, दूसरा डॉट दूसरा शून्यक, तीसरा डॉट तीसरा शून्यक और चौथा डॉट चौथा शून्यक, अर्थात शून्यकों की संख्या चार है। नंबर दस में बहुपद x वर्ग ऋण सोलह के शून्यक होंगे। तो x वर्ग ऋण सोलह के शून्यक होंगे x बराबर चार, x बराबर ऋण तीन। हम देखते हैं कि x वर्ग ऋण सोलह जिसे हम लिख सकते हैं x की घात दो ऋण चार की घात दो, और सर्वसमिका a वर्ग ऋण बी वर्ग बराबर a minus b into a plus b के प्रयोग से ये टूट जाएगा x माइनस फोर और इंटू एक्स प्लस फोर में, और जिससे पहला शून्यक प्राप्त होगा x बराबर चार, दूसरा शून्यक प्राप्त होगा x बराबर ऋण चार। ग्यारहवें नंबर के प्रश्न में आते हैं, यदि अल्फा बीटा गामा द्वि त्रिघात बहुपद पी एक्स बराबर ए एक्स की घात तीन धन बी एक्स वर्ग धन सी एक्स धन डी के शून्यक हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, अल्फा धन बीटा धन गामा अर्थात मूलों का योगफल ऋण बी बटे A, alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha बराबर सी बटे ए। इसी प्रकार alpha into beta into gamma अर्थात मूलों का गुणनफल, सॉरी शून्यकों का गुणनफल बराबर ऋण डी बटे ए। इस प्रकार प्रश्न ग्यारह, हाँ नंबर ग्यारह में हम लेते हैं, यदि अल्फा बीटा गामा त्रिघात बहुपद पी एक्स बराबर ए एक्स की घात तीन धन बी एक्स वर्ग धन सी एक्स धन डी के शून्यक हैं तो शून्यकों का योगफल अल्फा धन बीटा धन गामा बराबर ऋण बी बटे ए, Alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha is equal to C upon A. इसी प्रकार शून्यकों का गुणनफल alpha into beta into gamma बराबर ऋण डी बटे ए प्राप्त होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न 12, निम्नलिखित में से बहुपद है। बहुपद की पहचान हमें नीचे स्पष्टीकरण में है दिया गया है। बहुपद में दो चर की सभी घातें पूर्ण संख्या, बहुपद में चर की सभी घातें पूर्ण संख्या अर्थात 0, 1, 2, 3 आदि होती हैं, जबकि ए एवं बी में ऑप्शन ए एवं ऑप्शन बी में चर x की घातें एक बटे दो होने तथा डी में x की घात ऋण एक होने से यह बहुपद नहीं है। तो बहुपद ऑप्शन नंबर सी है, जहां पर चर की घातें दो एवं एक है। अब हम चैप्टर नंबर तीन के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चलेंगे, जो कि दो चर वाले रैखिक समीकरण इस चैप्टर से एक एक अंक के दो वस्तुनिष्ठ पूछे जाते हैं। प्रश्न नंबर तेरह, समीकरण निकाय A x A one x धन बी वन वाई धन सी वन बराबर जीरो तथा ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर जीरो का एक अद्वितीय हल होगा यदि A one upon A two is not equal to B one upon B two. कोई भी हल नहीं होगा यदि A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. इसी प्रकार अनंततः अनेक हल होंगे यदि A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. इस तरह से इन तीन महत्वपूर्ण प्रश्नों का समावेश इस नंबर तेरह में किया गया है। नंबर चौदह, यदि एक समीकरण युग्म संगत है तो रेखाएं प्रतिच्छेदी या संपाती होंगी, अर्थात रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं या समीकरण निकाय का जब अद्वितीय हल होता है तो समीकरण युग्म संगत होते हैं, या जब समीकरण निकाय के अनंततः अनेक हल होते हैं तब भी समीकरण युग्म संगत होते हैं और रेखाएं संपाती होती हैं। जब किसी समीकरण निकाय का कोई भी हल नहीं होता तब निकाय असंगत निकाय कहलाता है। जब कोई भी हल नहीं होता तब निकाय असंगत निकाय कहलाता है। नंबर सोलह में देखेंगे रैखिक समीकरण ए एक्स धन बी वाई धन सी बराबर जीरो का आलेख एक सरल रेखा होता है, क्योंकि यह एक रैखिक समीकरण है इसलिए इसका आलेख एक सरल रेखा होता है।
नंबर सत्रह, समीकरण ए, समीकरण x धन two y is equal to five, x धन दो वाई बराबर पाँच में यदि x बराबर दो हो, सॉरी x बराबर एक हो तो y बराबर दो होगा। आइए देखते हैं, x धन दो वाई बराबर पाँच में x बराबर एक रखने पर y का मान दो प्राप्त होता है। यदि आलेख रेखा x अक्ष पर काटे तो y का मान शून्य तथा y अक्ष पर काटे तो x का मान शून्य होता है। अर्थात आलेख द्वारा x अक्ष पर काटने पर y का मान शून्य होता है और y अक्ष पर काटने पर x का मान शून्य होता है। उन्नीसवें नंबर में हम देखते हैं, यदि समीकरण निकाय के अनंत हल हों तो रेखाएँ संपाती कहलाती हैं। अनंत हल होने पर एक ही पथ से दोनों रेखाएँ गमन करती हैं, इस स्थिति को संपाती रेखाएँ कहते हैं। Two x plus y is equal to k में यदि x बराबर दो और y बराबर एक हो तो k का मान क्या होगा? हम x के स्थान पर दो और y के स्थान पर एक रख देंगे तो हमें k का मान पाँच प्राप्त होगा। चैप्टर नंबर फोर, द्विघात समीकरण। इस चैप्टर से एक एक अंक के दो वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाते हैं। नंबर 21 में लिया गया है, वर्ग समीकरण में ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर जीरो का विविक्त कर विविक्त कर डी बराबर बी वर्ग माइनस फोर ए सी है। हमें याद रखना है कि वर्ग समीकरण का विविक्त कर का फार्मूला डी बराबर बी वर्ग ऋण चार ए सी है। अब बाईसवें नंबर में एक द्विघात समीकरण ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर जीरो में कोई वास्तविक मूल नहीं होते यदि यदि विविक्त कर का मान शून्य से भी छोटा होता है अर्थात ऋणात्मक प्राप्त होता है, तब हम कहेंगे कि वर्ग समीकरण के मूल वास्तविक नहीं है। इसी प्रकार मूल वास्तविक एवं बराबर होते हैं यदि विविक्त कर का मान शून्य हो जाए, अर्थात बी वर्ग ऋण चार ए सी शून्य प्राप्त हो, का मान शून्य प्राप्त हो। इसी प्रकार मूल वास्तविक एवं असमान होंगे यदि बी वर्ग ऋण चार ए सी शून्य से बड़ा हो, अर्थात विविक्त कर का मान शून्य से बड़ा यानी धनात्मक प्राप्त होने पर हम कहेंगे कि समीकरण निकाय के मूल वास्तविक एवं असमान होंगे।
अगला नंबर तेईस, वह समीकरण जिसमें अज्ञात राशि अर्थात चर की अधिकतम घात दो हो क्या कहलाता है? तो जिस तरह बहुपद में अधिकतम घात दो होने पर द्विघात बहुपद कहलाता है, इसी प्रकार वर्ग समीकरण में अधिकतम घात दो होने पर वह समीकरण जिसमें घात अधिकतम दो हो वर्ग समीकरण होता है और उसे द्विघात समीकरण भी कहते हैं। अगला नंबर है द्विघात समीकरण तीन एक्स वर्ग ऋण चार एक्स धन सात बराबर शून्य के मूलों का योगफल, मूलों का योगफल होगा अल्फा धन बीटा बराबर ऋण चार बटे तीन। चूँकि मूलों का योगफल ऋण बी बटे ए अर्थात ऋण बी यहाँ पर ऋण चार है और ए यहाँ पर तीन है, तो मूलों का योगफल ऋण बी बटे ए प्राप्त हुआ ऋण चार बटे तीन। द्विघात समीकरण दो एक्स वर्ग ऋण सात एक्स धन छः बराबर शून्य के मूल होंगे। हमें गुणनखंड विधि से हल करने पर प्राप्त होगा x बराबर दो, x बराबर तीन बटे दो। आइए गुणनखंड विधि से इसका हल देखते हैं। हम सर्वप्रथम मध्यपद ऋण सात एक्स को इस तरह से तोड़ते हैं कि उनका योग तो ऋण सात एक्स प्राप्त हो, किंतु गुणनफल ऋण सात के तोड़े हुए भाग तीन और तीन और चार का गुणनफल छः और दो के गुणनफल के बराबर हो, अर्थात बारह प्राप्त हो। इस तरह हमें दो गुणनखंड प्राप्त होते हैं, x ऋण दो और दो एक्स ऋण तीन। इन्हें हल करने पर मान प्राप्त होगा x बराबर दो और x बराबर तीन बटे दो। नंबर छब्बीस में समीकरण x ऋण तीन दूसरे कोष्टक में x धन तीन x धन चार बराबर जीरो के मूल होंगे। तो यदि हम पहले पद को शून्य मान लें तो दोनों का गुणनफल शून्य प्राप्त होगा। X ऋण तीन बराबर शून्य तो x बराबर तीन, या दूसरे पद को शून्य मान लें x धन चार बराबर शून्य तो x बराबर ऋण चार। इस प्रकार मूल x बराबर तीन और x बराबर ऋण चार प्राप्त होते हैं। सत्ताईसवें नंबर में है द्विघात समीकरण x वर्ग ऋण तीन एक्स ऋण दस बराबर शून्य के विविक्त कर का मान है। विविक्त कर ज्ञात करने के लिए हम उपरोक्त समीकरण की तुलना व्यापक द्विघात समीकरण से करेंगे तो a बराबर एक प्राप्त होगा, b बराबर ऋण तीन प्राप्त होगा और c बराबर ऋण दस प्राप्त होगा, जिससे हम विविक्त कर का सूत्र d बराबर v वर्ग ऋण चार ए सी से विविक्त कर प्राप्त करेंगे, जो कि d बराबर उनचास प्राप्त हुआ।
इससे स्पष्ट होता है कि विविक्त कर धनात्मक है, अर्थात वर्ग समीकरण के मूल वास्तविक एवं असमान होंगे। अट्ठाईसवें नंबर में द्विघात समीकरण ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर जीरो के मूलों का योगफल और गुणनफल होगा। तो मूलों का योगफल अल्फा धन बीटा बराबर ऋण बी बटे ए, मूलों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटे ए प्राप्त होता है। अब हम चैप्टर नंबर पाँच में चलेंगे, समांतर श्रेणी। इस चैप्टर से दो अंकों के वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाते हैं। नंबर उनतीस, समांतर श्रेणी के किसी पद का उसके पूर्ववर्ती पद से अंतर सार्वांतर कहलाता है। यानी बाद वाले पद में से यदि पहले वाले पद को हम घटाते हैं तो जो अंतर है वह सार्वांतर कहलाता है। नंबर तीस में हम देखेंगे एपी समांतर श्रेणी दस सात चार डैश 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 का तीसवां पद होगा। हमें नज़र आ रहा है कि दी गई समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए बराबर दस है, सार्वांतर डी बराबर द्वितीय पद में से प्रथम पद को घटा देंगे, ऋण तीन है और पदों की संख्या चूंकि तीसवां पद ज्ञात करना है अतः एन बराबर तीस है, तो तीसवां पद बराबर ए धन उनतीस डी। प्रथम पद में उनतीस सार्वांतर यदि हम जोड़ देते हैं तो सीधे प्राप्त होता है हमें ऋण सतहत्तर, जो कि समांतर श्रेणी का तीसवां पद है। इसी प्रकार इकतीस नंबर का प्रश्न है, किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए तथा सार्वांतर डी है तो श्रेणी का सातवां पद क्या होगा? सातवां पद ए धन छः डी होगा। इसी प्रकार हम इसे स्पष्ट करेंगे कि ए एन बराबर ए धन एन माइनस वन डी, तो एन बराबर सात रखने पर ए एन बराबर ए धन सेवन माइनस वन डी और ए एन बराबर ए प्लस सिक्स डी प्राप्त होता है। बत्तीसवें नंबर का प्रश्न है, सौ सत्तर चालीस दस डैश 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 के लिए प्रथम पद ए तथा सार्वांतर डी लिखिए। बहुत आसान है, प्रथम पद ए मतलब जो पद सबसे पहले दिया गया है वो सौ है और सार्वांतर जैसे कि मैंने बताया है कि दूसरे पद में से पहले पद को घटाने पर जो अंतर प्राप्त होता है वो सार्वांतर डी बराबर ऋण तीस। इसी प्रकार तैंतीसवें नंबर के प्रश्न में लिया गया है, प्रथम पद तीन फिर आठ तेरह अठारह बराबर डैश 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 का कौन सा पद अठहत्तर है। हम देखते हैं, हमें दिया है कि प्रथम पद ए बराबर तीन तो डी बराबर eight minus three is equal to five, और अठहत्तर चूंकि अंतिम पद है इसलिए ए एन बराबर A plus N minus one D में हम हल करने पर हमें एन बराबर सोलह प्राप्त हुआ, अर्थात ए पी का सोलहवां पद अठहत्तर है। प्रश्न नंबर चौंतीस में है ए पी का ग्यारहवां पद अड़तीस है और सोलहवां पद तिहत्तर है, तो इस ए पी का इकतीसवां पद ज्ञात कीजिए। तो हम जब इसे हल करेंगे तो ग्यारहवां पद अर्थात ए प्लस दस डी और सोलहवां पद अर्थात ए प्लस पंद्रह डी, दोनों के मानों को हम विलोपन विधि से हल करेंगे तो डी का मान सात प्राप्त हुआ। इसी प्रकार डी के मान को किसी भी एक समीकरण में रख देंगे तो ए का मान ऋण बत्तीस प्राप्त हुआ और इकतीसवां पद ए प्लस तीस डी बराबर ऋण एक सौ अठहत्तर प्राप्त हुआ। पैंतीसवां प्रश्न, प्रथम एक हजार धन पूर्णांक का योग होगा। प्रथम एक हजार धन पूर्णांकों का योग ज्ञात करने के लिए हमें सबसे पहले एक श्रेणी बनाना होगा जो कि एक धन दो धन तीन धन डैश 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 एक हज़ार तक जाएगी, जिसका प्रथम पद एक है और उसके लिए पदों का योग का formula N upon two into A plus L का इस्तेमाल करेंगे तो एक हज़ार पदों का योग एक हज़ार बटे दो एक धन एक हज़ार से हल करने पर पाँच लाख पाँच सौ प्राप्त होता है। अब छत्तीसवें नंबर का प्रश्न हम देखेंगे, ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छः से विभाज्य हैं। तो आइए देखते हैं छः से विभाज्य धन पूर्णांक छः बारह अठारह चौबीस डैश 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 और इसमें प्रथम पद ए बराबर छः और सार्वांतर बारह ऋण छः बराबर छः ही प्राप्त हुआ और पदों की संख्या एन बराबर चालीस। और जब हम इसे सूत्र एस एन बराबर N upon two two A plus N minus one D में रखेंगे तो इस तरह से उसका हल चार हज़ार नौ सौ बीस प्राप्त हुआ, जो कि एस फोर्टी है। अब हम देखते हैं सैंतीसवें प्रश्न को। सैंतीसवां प्रश्न है, दो त्रिभुज समरूप होंगे यदि। प्रश्न सैंतीस, दो त्रिभुज समरूप होंगे यदि त्रिभुजों के संगत कोण बराबर हों तथा संगत भुजाएं आनुपातिक हों।
प्रश्न अड़तीस, सभी वृत्त समरूप होते हैं, सभी वर्ग समरूप होते हैं, सभी समबाहु त्रिभुज भी समरूप होते हैं। तीन बातों का ध्यान रखना है, सभी वृत्त समरूप होते हैं, सभी वर्ग समरूप होते हैं, सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। प्रश्न उनचालीस, सर्वांगसम त्रिभुज समरूप होते हैं। जो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं वे समरूप भी होते हैं। प्रश्न चालीस, त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 अंश होता है। इस चित्र के माध्यम से देखिए, त्रिभुज के तीनों कोणों में अलग-अलग रंग चिन्हित करके जब उन्हें मिलाया गया तो एक चांदे का आकार बनता है जो कि 180 अंश का होता है। चैप्टर सात, निर्देशांक ज्यामिति, वस्तुनिष्ठ अंक एक। नंबर इकतालीस, बिंदु पी एक्स वाई की मूल बिंदु से दूरी है। बिंदु पी एक्स वाई की मूल बिंदु से दूरी, जो कि हम under root x two minus x one पूरे का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, दोनों के सूत्र में यदि हम मान रखते हैं तो एक अंडर रूट एक्स वर्ग धन वाई वर्ग प्राप्त होता है। इसी प्रकार बयालीस नंबर पर है बिंदुओं A x one y one, B x two y two को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी के मध्य बिंदु के निर्देशांक होंगे। मध्य बिंदु के निर्देशांक यानी प्रथम बिंदु और अंतिम बिंदु के योग का आधा, अर्थात x one plus x two upon two, y one plus y two upon two. तिरालीस नंबर पर देखेंगे बिंदु x one y one, x two y two, x three y three शीर्ष वाले त्रिभुज के केंद्रक के निर्देशांक। तो केंद्रक के निर्देशांक ज्ञात करने के लिए हम x के निर्देशांक x one, x two, x three का योग करके तीन का भाग दे देंगे। इसी प्रकार y के निर्देशांक y one, y two, y three का योग करके तीन का भाग दे देंगे। तो केंद्रक के निर्देशांक प्राप्त होंगे, x निर्देशांक जो प्राप्त होगा x1 धन x2 धन x3 बटे तीन, और y निर्देशांक प्राप्त होगा y1 धन y2 धन y3 बटे तीन। अगला है त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो कोष्टक में x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two.
इसी प्रकार अब चौवालीसवें नंबर का प्रश्न देखेंगे। एक्स वन वाई वन एवं एक्स टू वाई टू को मिलाने वाली रेखा को एम वन अनुपात एम टू के अनुपात में अंतः विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक होंगे। ध्यान रहे, अंतः विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक होंगे M one X two plus M two X one upon M one plus M two और वाई निर्देशांक होगा M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. अब अगला चैप्टर त्रिकोणमिति का परिचय, जो कि एक एक अंक के पांच वस्तुनिष्ठ प्रश्न आते हैं। तो इन पांच वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की तैयारी के लिए हमें त्रिकोणमिति के फार्मूलाज याद करने होंगे। सबसे पहले साइन थीटा बराबर एक बटे कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा बराबर एक बटे साइन थीटा। दोनों का गुणा करने पर sine theta into cosec theta बराबर एक। इसी प्रकार कॉस थीटा बराबर एक बटे सेक थीटा, सेक थीटा बराबर एक बटे कॉस थीटा, इन दोनों का गुणा करने पर भी cos theta into sec theta बराबर एक। इसी प्रकार tan theta is equal to one upon cot theta, cot theta is equal to one upon tan theta, और इन दोनों का गुणा करने पर भी प्राप्त होता है tan theta into cot theta is equal to one. यदि हम साइन थीटा के बटे कॉस थीटा करते हैं तो हमें टेन थीटा प्राप्त होता है और कॉस थीटा के बटे साइन थीटा करते हैं तो कॉट थीटा प्राप्त होता है। आगे और त्रिकोणमिति सर्वसमिकाओं का अध्ययन करेंगे। त्रिकोणमिति पहली सर्वसमिका साइन वर्ग थीटा धन कॉस वर्ग थीटा हमें प्राप्त होता है एक। यदि हम कॉस वर्ग थीटा का पक्षांतर करते हैं तो साइन वर्ग थीटा बराबर एक ऋण कॉस वर्ग थीटा। कॉस वर्ग थीटा का मान निकालने के लिए कॉस वर्ग थीटा बराबर एक ऋण साइन वर्ग थीटा। इसी प्रकार सर्वसमिका दो, एक धन टेन वर्ग थीटा बराबर सेक वर्ग थीटा। वन का पक्षांतर कर देंगे तो टेन वर्ग थीटा बराबर सेक वर्ग थीटा माइनस वन, या वन और टेन वर्ग थीटा दोनों का पक्षांतर करेंगे तो सेक वर्ग थीटा माइनस टेन वर्ग थीटा बराबर एक। इसी प्रकार तीसरी सर्वसमिका है one plus cot square theta is equal to cosec वर्ग थीटा। कॉट वर्ग theta is equal to cosec वर्ग थीटा माइनस वन। इसी प्रकार कॉसेक वर्ग थीटा माइनस कॉट वर्ग theta is equal to one.
इन सर्वसमिकाओं में यदि थीटा के स्थान पर हम किसी कोण का उपयोग करते हैं तो भी वो थीटा का स्थान लेकर इसी प्रकार सर्वसमिका प्राप्त होती हैं। जैसे साइन वर्ग थीटा के स्थान पर साइन वर्ग 25 अंश धन कॉस वर्ग 25 अंश का मान भी हमें एक प्राप्त होगा। इसी प्रकार एक धन टेन वर्ग 25 अंश बराबर सेक वर्ग 25 अंश। इसी प्रकार एक धन कॉट वर्ग 25 अंश बराबर कॉसेक वर्ग 25 अंश। अब पूरक त्रिकोणमिति अनुपात। पूरक त्रिकोणमिति अनुपात में जैसे कि यहाँ दिखाया गया है, साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा, कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर साइन थीटा, टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर टेन थीटा, कॉसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर सेक थीटा और सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉसेक थीटा। इन मानों को हल के रूप में देखते हैं कि साइन 67 डिग्री को हम लिख सकते हैं कॉस 90 माइनस 67 डिग्री, यानी साइन थीटा को लिख सकते हैं कॉस 90 माइनस थीटा, तो हमें प्राप्त होता है कॉस तेईस अंश। इसी प्रकार टेन तीस अंश को हम लिख सकते हैं कॉट 90 माइनस तीस अंश, तो कॉट साठ अंश। इसी प्रकार कॉसेक तीस अंश इकतीस अंश को हम लिख सकते हैं सेक नब्बे माइनस इकतीस अंश, जो कि हल करने पर सेक उनसठ अंश प्राप्त होता है। इसी प्रकार हमें वस्तुनिष्ठ में मुख्य रूप से त्रिकोणमिति सारणी के 30, 45 और 60 के मानों को मैंने वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की श्रृंखला में रखा है। साइन तीस अंश एक बटे दो, साइन पैंतालीस अंश एक बटे करणी दो, साइन साठ अंश करणी तीन बटे दो। चूँकि साइन का कॉस पूरक है इसलिए कॉस तीस अंश बराबर under root three three upon two, cos पैंतालीस अंश एक बटे करणी दो, कॉस साठ अंश एक बटे दो। इसी प्रकार टेन तीस अंश एक बटे करणी तीन, टेन पैंतालीस अंश एक और टेन साठ अंश करणी तीन। टेन का पूरक है कॉट, इसलिए कॉट तीस अंश करणी तीन, कॉट पैंतालीस एक और कॉट साठ एक बटे करणी तीन। कॉसेक तीस अंश दो, कॉसेक पैंतालीस करणी दो, कॉसेक साठ दो बटे करणी तीन और इसका पूरक सेक तीस दो बटे करणी तीन, सेक पैंतालीस करणी दो और सेक साठ दो प्राप्त होता है। इस प्रकार त्रिकोणमिति के परिचय से संबंधित पाँच वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की तैयारी की जाती है। त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग इस चैप्टर से वस्तुनिष्ठ प्रश्न एक अंक का है।
तो उसके लिए प्रश्न नंबर पैंसठ में मैंने लिया है, ऊपर के किसी बिंदु से नीचे के किसी बिंदु को देखने के लिए दृष्टि रेखा को क्षैतिज से जितना नीचे की ओर घुमाना पड़ता है वह कोण अवनमन कोण कहलाता है। यानी ऊपर खड़े होकर हम दृष्टि रेखा को क्षैतिज से जितना नीचे की ओर ले जाएंगे वह कोण अवनमन कोण कहलाता है। छियासठ नंबर पर लिया है, यदि मीनार की ऊंचाई एवं छाया की लंबाई समान हो तो सूर्य का उन्नयन कोण 45 अंश होगा। अति महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। यदि मीनार की ऊंचाई एवं छाया की लंबाई समान हो तो सूर्य का उन्नयन कोण 30 अंश होता है। अब हम लेंगे सड़सठ नंबर पर, यदि धूप में खड़े एक व्यक्ति की छाया उसकी ऊंचाई की करणी तीन गुना हो, छाया करणी तीन गुना है तो उस समय सूर्य का उन्नयन कोण होगा। यदि हम ऊंचाई को x मानते हैं तो छाया x करणी तीन होगी, अर्थात x से x काटने पर एक बटे करणी तीन प्राप्त होगा लंब बटे आधार की स्थिति में, जो कि टेन तीस अंश का मान होगा, अर्थात सूर्य का उन्नयन कोण तीस अंश होगा। हमारी आँख से उस वस्तु को जिसे हम देख रहे हैं जोड़ने वाली रेखा दृष्टि रेखा कहलाती है। सामान्य है कि हमारी आँख से जिस वस्तु को हम देख रहे हैं उसे जोड़ने वाली सीधी रेखा दृष्टि रेखा कहलाती है। इसे एक और रूप में हम देखते हैं, वह रेखा जो हमारी आँख से वस्तु को जिसे हम देख रहे हैं जोड़ती है दृष्टि रेखा कहलाती है। किंतु हमारी आँख से सीधे भूमि के समांतर रेखा क्षैतिज रेखा कहलाती है। हमारी आँख से भूमि के समांतर जो रेखा होगी वो क्षैतिज रेखा होगी, लेकिन वस्तु को देखने के लिए जितना हम ऊपर या नीचे घुमाएंगे वो दृष्टि रेखा होगी। उनहत्तर नंबर पर देखेंगे, त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें कोण बी समकोण है तथा कोण ए सी बी बराबर थीटा, जो कि एक न्यून कोण है। त्रिकोणमिति अनुपात क्या होंगे? साइन थीटा बराबर थीटा के जो सामने की भुजा होती है वो सम्मुख भुजा, और जिस पर थीटा बसा हुआ है वो आसन्न भुजा, और जो सबसे लंबी वाली भुजा होती है वो होती है कर्ण। तो सम्मुख भुजा, आसन्न भुजा, कर्ण। हम कह सकते हैं कि थीटा के लिए लंब, जो सम्मुख भुजा है वो थीटा के लिए लंब है, और जो आसन्न भुजा है वो थीटा के लिए आधार है। इस तरह साइन थीटा बराबर सम्मुख भुजा बटे कर्ण, कॉस थीटा बराबर आसन।
कॉस थीटा बराबर आसन्न भुजा बटे कर्ण, टेन थीटा बराबर सम्मुख भुजा बटे आसन्न भुजा। इसी प्रकार साइन थीटा का व्युत्क्रम है कॉसेक थीटा, जिसका मान होगा कर्ण बटे सम्मुख भुजा। कॉस थीटा का व्युत्क्रम है सेक थीटा, जिसका मान होगा कर्ण बटे आसन्न भुजा। और टेन थीटा का व्युत्क्रम है कॉट थीटा, जिसका मान होगा आसन्न भुजा बटे सम्मुख भुजा। दसवां चैप्टर हम लेंगे वृत्त, वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, एक एक अंक के दो प्रश्न। प्रश्न सत्तर नंबर पर है, स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या स्पर्श रेखा पर लंब होती है। नंबर इकहत्तर में है, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। यहाँ पर एक छोटा चित्र के माध्यम से दिखाया गया है कि यदि हम वृत्त की स्पर्श रेखा देखते हैं तो वृत्त को किसी एक बिंदु पर स्पर्श करती है। इसी प्रकार वृत्त को नंबर बहत्तर में है, वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को छेदक रेखा कहते हैं। इस छोटे चित्र के माध्यम से देखिए, वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा छेदक रेखा कहलाती है। तिहत्तर नंबर पर देखेंगे, किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाएँ बराबर होती हैं। यदि हम कोई बाह्य बिंदु P लेते हैं तो उस पर वृत्त पर यदि हम दो स्पर्श रेखाएँ खींच रहे हैं तो वो दोनों स्पर्श रेखाएँ आपस में बराबर होती हैं। किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर केवल दो ही रेखाएँ खींची जा सकती हैं जो कि बराबर होती हैं और केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करती हैं। चौहत्तर नंबर में है, किसी वृत्त पर अनंततः अनेक स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती हैं। यदि हम वृत्त पर खींची जा सकने वाली रेखाओं की संख्या की बात करें तो अनंत तक अनंत रेखाएँ उस वृत्त पर स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती हैं। पचहत्तर नंबर के प्रश्न में है, वृत्त का व्यास उसकी त्रिज्या का दुगना होता है, व्यास बड़ा, वृत्त का व्यास उसकी त्रिज्या का दुगना होता है, या हम कहें कि वृत्त की त्रिज्या उसकी व्यास की आधी होती है। छिहत्तर नंबर पर है, किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ समांतर होती हैं। यदि वृत्त के व्यास के सिरों पर हम स्पर्श रेखाएँ खींचते हैं तो वे स्पर्श रेखाएँ समांतर होती हैं। ग्यारहवां चैप्टर जो रचनाएँ हैं उससे वस्तुनिष्ठ प्रश्न नहीं है, इसलिए उसे मैं शामिल नहीं कर रहा हूं। चैप्टर बारह से वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, जो कि एक एक अंक के दो वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं। देखते हैं, नंबर सतहत्तर में है, सर्वांगसम वृत्तों के क्षेत्रफल सदैव बराबर होते हैं। जो वृत्त सर्वांगसम होते हैं तो उनके क्षेत्रफल सदैव बराबर होते हैं। अठहत्तर नंबर पर है, सर्वांगसम वृत्तों के परिमाप सदैव बराबर होते हैं। यदि सर्वांगसम वृत्त हैं तो उनके परिमाप अर्थात परिधि भी बराबर होती हैं। उन्यासी नंबर में है, वृत्त के अनुदिश एक बार चलने में तय की गई दूरी उस वृत्त की परिधि कहलाती है। वृत्त के अनुदिश यदि हम एक पूर्ण चक्र चलते हैं तो तय की गई दूरी उस वृत्त की परिधि कहलाती है। अस्सी नंबर में है, वृत्त की परिधि के मध्य घिरे हुए क्षेत्र की माप वृत्त का क्षेत्रफल कहलाती है। ऑब्वियस है कि यदि ये वृत्त है तो उसकी परिधि के मध्य जो भी क्षेत्र ये घिरा जाएगा वह उसका क्षेत्रफल कहलाएगा। इक्यासी नंबर में है, यदि वृत्त की त्रिज्या आर हो तो वृत्त का व्यास बराबर टू आर. वृत्त का व्यास त्रिज्या का दुगना होता है, इसलिए वृत्त का व्यास बराबर टू आर. वृत्त की परिधि या जिसे हम परिमाप कहते हैं वो होती है टू पाई आर. इसी में वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर वर्ग, जहाँ आर वृत्त की त्रिज्या है। त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, ये त्रिज्य खंड बनाने की कोशिश की गई है मेरे द्वारा कि त्रिज्य खंड जो है ये थीटा और पी क्यू से घिरा हुआ क्षेत्र त्रिज्य खंड है, जिसका क्षेत्रफल है थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर वर्ग। त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई, ये जो P से Q की लंबाई है वह कहलाती है त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणा पाई आर टू पाई आर. बयासी नंबर पर है, एक वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो दो त्रिज्याओं और संगत चाप से घिरा परिबद्ध हो उस वृत्त का त्रिज्यखंड कहलाता है, जो कि लाल क्षेत्र से जो भाग छायांकित किया गया है वह त्रिज्यखंड कहलाता है। वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो जीवा और संगत चाप से परिबद्ध हो उस वृत्त का वृत्तखंड कहलाता है। वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो जीवा और संगत चाप से परिबद्ध हो उस वृत्त का वृत्तखंड कहलाता है। जैसे मेरे द्वारा छायांकित किया गया लाल भाग लघु वृत्तखंड और नीला भाग दीर्घ वृत्तखंड कहलाता है। चौरासी नंबर पर हम चैप्टर तेरह से लेंगे, जहाँ से पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन, जहाँ से एक अंक का वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछा जाता है। तो चौरासी नंबर का प्रश्न है, एक ठोस को दूसरे ठोस में परिवर्तित करने पर नए ठोस का आयतन अपरिवर्तित रहेगा, क्योंकि मात्रा तो वही है, इसलिए एक ठोस से दूसरे ठोस में यदि हम किसी चीज़ को बदलते हैं तो उसका आयतन अपरिवर्तित रहेगा। एक लंबवृत्तीय शंकु को आधार के समांतर तल द्वारा काटने पर प्राप्त परिच्छेद छिन्नक शंकु छिन्नक होगा। तो जो भाग हम लंबवृत्तीय शंकु को यदि काटते हैं तो जो भाग बचता है वो शंकु का छिन्नक कहलाता है। छियासी नंबर पर है, दो गोलों के आयतनों का अनुपात चौंसठ अनुपात सत्ताईस है तो उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात सोलह अनुपात नौ होगा। आयतनों का अनुपात हम लेंगे तो हमें आर वन की घात तीन अनुपात are to की घात तीन प्राप्त होती है, जिससे आर प्राप्त होगा चार अनुपात तीन और आर चार अनुपात तीन प्राप्त होगा तो फोर पाई आर वन वर्ग अपॉन फोर पाई are to वर्ग से हम पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात निकाल लेंगे, जो कि सोलह अनुपात नौ प्राप्त होगा। सत्यासी नंबर के प्रश्न में लिया है, यदि शंकु के छिन्नक की त्रिज्याएं आर वन एवं are to एवं ऊंचाई एच हो तो आयतन होगा v बराबर एक बटे तीन पाई एच कोष्टक में आर वन वर्ग धन R one into R two धन are to वर्ग। यह इंपॉर्टेंट है। शंकु छिन्नक का वक्र पृष्ठ पाई बराबर बराबर वक्र पृष्ठ बराबर पाई इंटू आर वन धन आर टू इंटू एल। इसी प्रकार शंकु छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई एल बराबर अंडर रूट एच वर्ग धन R one minus R two पूरे का वर्ग। अट्ठासी नंबर पर है गोले का आयतन। गोले के आयतन का सूत्र v बराबर चार बटे तीन पाई आर की घात तीन, जहां आर गोले की त्रिज्या है। चैप्टर चौदह सांख्यिकी से वस्तुनिष्ठ प्रश्न दो अंकों के हैं, जिसमें नवासी नंबर पर है केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों माध्य माध्यिका बहुलक में संबंध। तो माध्य माध्यिका बहुलक में संबंध, बहुलक बराबर तीन माध्यक ऋण दो माध्य, माध्यिका को हम माध्यक भी कहते हैं, बहुलक बराबर तीन माध्यक ऋण दो माध्य। इस सूत्र के माध्यम से बहुलक माध्य और माध्यिका में से कोई दो प्राप्त होने पर हम तीसरे को ज्ञात कर सकते हैं। नब्बे नंबर में है किसी कक्षा के सात छात्रों द्वारा दस में से प्राप्तांक सात पाँच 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 छः तीन चार हैं। माध्य माध्यिका एवं बहुलक ज्ञात कीजिए, जो कि कॉन्सेप्ट को समझने के लिए मेरे द्वारा बनाया गया है। माध्य ज्ञात करने के लिए हम सूत्र का इस्तेमाल करेंगे तो हमें प्राप्त होता है माध्य बराबर आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या। आंकड़ों के योग में हम समस्त सातों आंकड़ों को जोड़ देंगे और बटे सात का भाग दे देंगे, हमें माध्य प्राप्त होगा पाँच। इसी प्रकार चूंकि पदों की संख्या विषम है, अतः विषम माध्यक विषम संख्या में पदों के लिए माध्यक का सूत्र है एन धन एक बटे दोवा पद, एन धन एक बटे दोवा पद। तो पदों को हम बढ़ते क्रम में लिखेंगे और एन के स्थान पर सात रखने पर चारवा पद माध्यक होगा जो कि पाँच है। बहुलक, बहुलक सर्वाधिक बार आने वाला आंकड़ा। तो आंकड़ों में देखने पर पता चल रहा है कि सर्वाधिक बार आने वाला आंकड़ा पाँच है, अतः इन आंकड़ों का बहुलक पाँच है। अब देखते हैं वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य। यदि हमें वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य निकालना हो तो माध्य बराबर sigma F I X I upon sigma F I, sigma F I X I बटे सिग्मा एफ आई. पग विचलन विधि से, सॉरी, प्रत्यक्ष विधि के ही कल्पित माध्य विधि से यदि हमें माध्य निकालना है तो A plus sigma F I D I upon sigma F I, और यदि पग विचलन विधि से हमें माध्य निकालना है तो A plus sigma F I U I upon sigma F I into H. माध्यक ज्ञात करने के लिए सूत्र है माध्यक बराबर L plus N upon two minus संचयी आवृत्ति अपॉन एफ इंटू एच। तो लेते हैं हम, जहां एल माध्यक वर्ग की निम्न सीमा, एन बटे दो पदों की संख्या का आधा, और सी एफ का मतलब है माध्यक वर्ग के पूर्व वर्ग की संचयी आवृत्ति। ध्यान रहे, सी एफ का मतलब है माध्यक वर्ग के पूर्व वर्ग की संचयी आवृत्ति, एच वर्ग अंतराल। इसी प्रकार बहुलक, बहुलक का सूत्र है एल धन F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into H, जहाँ एल बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, एफ वन बहुलक वर्ग की आवृत्ति, एफ जीरो बहुलक वर्ग के पूर्व वर्ग की आवृत्ति और एफ टू बहुलक वर्ग के बाद के वर्ग की आवृत्ति और एच वर्ग अंतराल है। छियानवे नंबर में हम देखेंगे संचयी बारंबारता वक्र तोरण कहलाता है। यदि हम संचयी बारंबारताओं का यदि हम वक्र खींचते हैं तो वह वक्र तोरण कहलाता है। चैप्टर पंद्रह में प्रायिकता में वस्तुनिष्ठ अंक एक है। संतानवे नंबर पर हम मैंने लिया है घटना ई की प्रायिकता धन घटना ई नहीं की प्रायिकता का योग एक होता है, यानी किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता और घटित ना होने की प्रायिकताओं का योग एक होता है।
अंठानवे नंबर में उस घटना की प्रायिकता जो घटित नहीं हो सकती शून्य है। यदि कोई घटना घटित हो ही नहीं सकती तो उसकी प्रायिकता शून्य होती है, ऐसी घटना असंभव घटना कहलाती है। निन्यानवे नंबर में है, किसी घटना की प्रायिकता शून्य से बड़ी या बराबर होती है, शून्य न्यूनतम है अर्थ होती है तथा एक से छोटी या उसके बराबर होती है, एक अधिकतम प्रायिकता का मान है। सौवें नंबर में है, एक सिक्के को उछालने पर कुल परिणाम, एक सिक्के को उछालने पर कुल परिणाम दो प्राप्त होते हैं, हेड और टेल। कुल परिणामों की संख्या इसलिए ली गई है दो। चित्त ऊपर आने के अनुकूल परिणाम, यदि चित्त ऊपर आने की प्रायिकता ज्ञात करना है हमें तो उसका अनुकूल परिणाम ई बराबर हेड अकेला, अनुकूल परिणामों की संख्या एक, तो प्रायिकता होगी पी बराबर एन ई बटे एन एस। तो साथियों, ये कक्षा दसवीं की 2019-20 की परीक्षा के लिए मेरे द्वारा तैयार किए गए 100 महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ तथ्य हैं। कृपया बच्चों को समझाकर उन्हें इन तथ्यों की तैयारियां अवश्य कराएं। धन्यवाद।